नमस्कार, NAGPUR HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
अपूर्व विज्ञान मेला में तकनीकी सहयोग प्रदान करने वाले संजय देशभ्रतार का सत्कार केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के हाथों किया गया। देशभ्रतार गत 24 वर्षों से देश भर में आयोजित विज्ञान मेला में प्रयोग निर्मित करने में अहम भूमिका निभाते आ रहे हैं। इस अवसर पर गडकरी ने बच्चों द्वारा प्रदर्शित प्रयोगों के साथ ही देश भर से आए रिसोर्स पर्सन के प्रयोगों का जायजा लिया। इस अवसर पर गंगा प्रसाद ग्वालवंशी, ओम प्रकाश मिश्रा, मेला समन्वयक राजेंद्र पुसेकर की भी उपस्थिति रही। विज्ञान मेला में दादा साहेब धनवटे नगर विद्यालय महाल के विज्ञान शिक्षक सुभाष किरपाने द्वारा तैयार की गई बैटरी ऑपरेटेड साइकिल का अवलोकन भी गडकरी ने किया। किरपाने द्वारा तैयार की गई ये साइकिल 12 वोल्ट की दो बैटरी से चलती है। गडकरी ने इसमें उपयोग किए गए उपकरणों के बारे में जानकारी ली। एक बार बैटरी चार्ज होने के बाद ये साइकिल 70 किलोमीटर तक चलती है। रविवार को प्रदर्शनी का अंतिम दिन रहा। राष्ट्रभाषा परिवार द्वारा विज्ञान संबंधी पथनाट्य का प्रदर्शन किया जाएगा। विज्ञान मेला सुबह 11 से शाम 4 बजे तक राष्ट्रभाषा भवन परिसर में विद्यार्थियों, शिक्षकों और विज्ञान प्रेमियों के लिए शुरू रहेगा। प्रवेश निशुल्क है। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने अपूर्व विज्ञान मेला का निरीक्षण किया। देश भर से आए अतिथियों और विज्ञान प्रेमियों के साथ ही शहर के विद्यार्थी, अभिभावकों ने भी बड़ी संख्या में उपस्थिति दर्ज कराई। Association for research and training in basic science education, Nagpur महानगर पालिका और विज्ञान प्रसार भारत सरकार के संयुक्त तत्वावधान में इसका आयोजन किया गया है। गडकरी ने गरोबा मैदान स्थित शाला में प्रस्तावित साइंस सेंटर के काम में तेजी लाने के निर्देश मनपा शिक्षणाधिकारी प्रीति मिश्री कोटकर को दिए। उन्होंने कहा कि दो महीने के भीतर इसका काम शुरू हो जाना चाहिए। आरटीबीएसई सचिव सुरेश अग्रवाल ने अगले वर्ष विज्ञान मेला के रौप्य महोत्सव के बारे में जानकारी दी। इस अवसर पर वरिष्ठ गांधीवादी विचारक रघु ठाकुर, महानगर पालिका के शिक्षण सभापति दिलीप दीवे, खेल समिति अध्यक्ष प्रमोद तभाने, मनपा के शिक्षणाधिकारी प्रीति मिश्री कोटकर, पार्षद सुनील अग्रवाल, रूपा रॉय, उज्ज्वला शर्मा, कर उपायुक्त मिलिंद मेश्राम, आर्किटेक्ट अश्विनी बोंदाड़े, भाजपा नेता कृष्णकांत चंद्रा, राज्य विज्ञान शिक्षण संस्था के निदेशक रविंद्र रमतकर, पूर्व संचालक नारायण जोशी प्रमुखता से उपस्थित थे। अतिथियों का स्वागत ब्रह्मानंद स्वाई ने किया। नेहरू युवा केंद्र संगठन तथा national youth sports and education federation द्वारा नेशनल यूथ गेम चैंपियनशिप 2021 मडगांव गोवा में Damodar Naik hall and Nehru stadium Madgaon Goa में 27 नवंबर से 29 नवंबर तक आयोजित की गई थी, जिसमें NAGPUR के traditional martial art karate association के अध्यक्ष सिहान प्रवीर तिवारी के मार्गदर्शन में उनकी टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए 8 गोल्ड और 2 सिल्वर मेडल प्राप्त कर NAGPUR का नाम रोशन किया है।
जिसमें 23 वर्ष आयु में समीक्षा कांचेवार को दो स्वर्ण पदक 21 वर्ष आयु में तुषार शिंदे को एक स्वर्ण पदक और एक रजत पदक, बिलो 17 वर्ष आयु वर्ग में दीप्ति पटले को दो स्वर्ण पदक, 14 वर्ष आयु वर्ग में भूमि गहरवार को दो स्वर्ण पदक, 14 वर्ष आयु वर्ग में निकिता कुलमेथे को एक स्वर्ण और एक रजत पदक प्राप्त हुआ। संस्था के सदस्य दीक्षा चौहान, विवेक चौहान, सुशील रावले, डॉक्टर बाबूलाल तिवारी, प्रकाश शुक्ला, हिमांशु निमजे, गुंजन हुलके ने सभी बच्चों का अभिनंदन किया और तमाम सफल विद्यार्थियों ने अपने जीत का श्रेय सिहान प्रवीण तिवारी तथा अपने माता पिता को दिया है। शम्स गर्ल्स हाई स्कूल एवं महमूदा जूनियर कॉलेज Nagpur की कनिष्ठ महाविद्यालयीन प्राध्यापिका शायका तनवीर खान को आइडल टीचर्स एसोसिएशन की ओर से उनके शैक्षणिक और संगठनात्मक कार्य के लिए बेस्ट लेडी गवर्नर अवार्ड देकर सम्मानित किया गया। इस कार्यक्रम की शुरुआत कुरान पठान से हुई। आइडल टीचर्स एसोसिएशन द्वारा शैक्षणिक क्षेत्र में किए गए उनके उल्लेखनीय कार्य की सराहना राज्याध्यक्ष रियाजुल खालिक ने अपने भाषण के दौरान किए। जनाब रियाजुल खालिक ने मोमेंटो, शॉल और गुलदस्ता देकर प्रोफेसर शायका तनवीर का सत्कार किया। इस अवसर पर शायका की माताजी तथा सेवानिवृत्त रजिया खान और पिता एजाज खान उपस्थित थे। इस अवसर पर कामठी यूनिट अध्यक्ष जियाउद्दीन, विशेष अतिथि doctor Anees Baig, Nagpur unit team के शिक्षक साजिद खान, जाहिद अनवर, अब्दुल अलीम, जावेद देशमुख, सफिया अंजुम, नुसरत खालिद, सुमैया अंसारी, नाजेमा निकहत बेग, नायाब सहर, ऐमन खान, हिना खान, नदीम खान और गण्यमान्य नागरिक उपस्थित थे। सभी ने इस उपलब्धि पर प्रोफेसर शायका तनवीर को बधाई दी। भारतीय जनता पार्टी प्रभाग एक की ओर से श्रावस्ती बौद्ध विहार रिपब्लिकन नगर में Nagpur महानगर पालिका व नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा व उनकी टीम व सहयोगी सदस्यों के सहयोग से निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर संपन्न हुआ। सर्वप्रथम वीरेंद्र कुकरेजा, नगर सेविका प्रमिला मथरानी, नगर सेवक महेंद्र धन विजय, पूर्व नगर सेवक मार्टिन मोरेश व उपस्थित पदाधिकारियों ने भगवान गौतम बुद्ध व डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर कार्यक्रम शुरू किया। शिविर में हजारों नागरिकों की जांच की गई, साथ ही सैकड़ों नागरिकों को मुफ्त चश्मे व दवाइयां वितरित की गई। विशेषज्ञ दंत चिकित्सकों द्वारा दंतों की सफाई, दांत निकालना व फिलिंग आदि की सुविधा मुहैया कराई गई। बाल रोग तज्ञ व स्त्री रोग तज्ञ डॉक्टर ने भी अपनी सेवाएं प्रदान की। जिन लोगों को कोरोना हो चुका था उनके लिए विशेष रूप से चेस्ट एक्सरे की व्यवस्था की गई। साथ ही corona vaccine, RTPCR test, cancer की जांच, बीपी शुगर जांच, आंखों की जांच व हीमोग्लोबिन जांच की गई। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में अजय कोकाटे, तुषार नंदेश्वर, उज्ज्वला बनकर, डॉक्टर गेड़ा, अमोल मेश्राम, जगदीश वंजानी, पूजा मोरियानी, सीमा मेश्राम, चिराग गोधानी, गौरव यादव आदि भारतीय जनता पार्टी और Nagpur महानगर पालिका के पदाधिकारियों ने अपना भरपूर सहयोग प्रदान किया।
वर्तमान डिजिटल युग की प्रमुख समस्या साइबर क्राइम से होने वाले अपराधों, व्यक्तिगत शोषण को रोकने व युवा वर्ग को जागरूक करने हेतु दयानंद आर्य कन्या विद्यालय एवं जूनियर कॉलेज तथा साइबर पुलिस के संयुक्त तत्वावधान में कॉलेज के सांस्कृतिक सभागार में एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में साइबर पुलिस स्टेशन Nagpur से assistant police inspector Sukeshini Lokhande प्रमुख अतिथि वक्ता के रूप में आमंत्रित थी। लोखंडे ने छात्राओं को संबोधित करते हुए मोबाइल हैकिंग, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते समय बरतने वाली सुरक्षा के बारे में बताया। ओटीपी नंबर या अकाउंट नंबर आदि जानकारी किसी भी अनजान व्यक्ति से साझा न करने अथवा किसी लालच में पड़कर अपने आप को तबाही के कगार पर न लाने की अपील की। विशेष रूप से छात्राओं की ओर मुखातिब होते हुए कहा कि लड़कों के प्रति मायावी दुनिया के आकर्षण में न फंसे, हर चीज सुनहरी नहीं होती, अतः विशेष रूप से माता-पिता तथा अपने शिक्षकों की हिदायतों का दिल से पालन कीजिए, जिंदगी अपने आप संवर जाएगी। प्राचार्य तेजिंदर वेणुगोपाल ने अतिथियों का आभार मानते हुए छात्राओं को प्रेरणास्पद उद्बोधन देते हुए कहा कि साइबर क्राइम की इस अंधेरी दुनिया से बचकर रहे। मानव अधिकार संस्था जरीपटका Nagpur का स्वर्ण महोत्सव कार्यक्रम 10 दिसंबर को मानव अधिकार दिवस पर हर्षोल्लास से संपन्न हुआ। निबंध प्रतिस्पर्धा एवं वाद विवाद प्रतिस्पर्धा का आयोजन किया गया। वाद विवाद स्पर्धा वर्तमान आरक्षण व्यवस्था देश की एकता में बाधक है, इस विषय पर आधारित था। मानवाधिकार दिवस के कार्यक्रम का शुभारंभ सरस्वती पूजन के साथ हुआ। स्वागत गीत के पश्चात संस्था के प्रधान सचिव दिलीप दानी द्वारा संस्था का परिचय दिया गया। इस स्वर्णिम अवसर पर न्यायमूर्ति के जे रोही मुख्य अतिथि, Ved Prakash Mishra professor chancellor Datta Meghe institute of medical science Nagpur कार्यक्रम के अध्यक्ष थे। योगेश कुंभेजकर मुख्य कार्यकारी अधिकारी जिला परिषद Nagpur विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित थे। अतिथियों का स्वागत संस्था के अध्यक्ष एडवोकेट डॉक्टर डीपी लालवानी ने किया। अतिथियों का परिचय संस्था के कार्यकारी सचिव मंजू कुंगवानी ने दिया। इस अवसर पर मानव अधिकारों के संरक्षण एवं सक्रिय कार्यकर्ताओं का सत्कार स्मृति चिन्ह प्रदान कर किया गया। अतिथियों में doctor AP Pillai, Majid Parekh, Anil Karoji Kanekar, doctor Anmol Sahadev Tembhurne का समावेश था। सत्कार मूर्तियों का संक्षिप्त परिचय स्वर्ण महोत्सव समिति के अध्यक्ष एस एम राजन द्वारा किया गया। संस्था द्वारा 12 पृष्ठों का एक ब्राउचर भी प्रकाशित किया गया। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत Nagpur महानगर पालिका इंजीनियरिंग, मेडिकल और भारतीय सशस्त्र सेनाओं में प्रवेश करने के लिए निजी कोचिंग के माध्यम से मनपा और अन्य विद्यालयों के सुपर 75 छात्रों को तैयार कर रही है। पिछले एक महीने से फुले मार्केट स्थित Netaji market Hindi secondary school में कक्षाएं चल रही है। सुपर 75 परियोजना के सफल होने के लिए कक्षा में बच्चों की शत प्रतिशत उपस्थिति के लिए अभिभावकों का सहयोग अत्यंत आवश्यक है। इसलिए अभिभावकों को अपने बच्चों को कक्षा में भेजने की जिम्मेदारी स्वीकार करनी चाहिए। इस आशय के विचार महापौर दयाशंकर तिवारी ने व्यक्त किए।
रविवार को गांधीबाग उद्यान में सुपर 75 छात्रों के अभिभावकों के लिए ज्ञानोदय कक्षा का आयोजन किया गया था। इसी कार्यक्रम के दौरान वे भाषण दे रहे थे। कार्यक्रम में मनपा के शिक्षा अधिकारी प्रीति मिश्री कोटकर, कोचिंग संस्थान संघ के अध्यक्ष रजनीकांत बोंद्रे, महेश अंधारे, श्याम सेंद्रे, मनपा के सहायक शिक्षा अधिकारी राजेंद्र सुके, सुभाष उपसे, सहायक शिक्षक श्याम गोहकर, प्रहार समाज जागृति संस्था के अश्विन हम्मा और शिवकर माता पिता उपस्थित थे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि Nagpur महानगर पालिका के स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों में प्रतिभा है, लेकिन उचित मार्गदर्शन के बिना वे आगे नहीं बढ़ सकते। अतः अभिभावकों के समर्थन की भी सख्त जरूरत है। अयोध्या निवासी जगत गुरु स्वामी श्री धराचार्य महाराज के Nagpur आगमन पर पूर्व Nagpur भाजपा मीडिया प्रमुख मनोज अग्रवाल, कन्हैया लाल मानधना, संपत मानधना, मधुसूदन सारडा ने उनका शॉल, श्रीफल व पुष्पगुच्छ से सत्कार किया और उनका आशीर्वाद लिया। स्वामी जी पूर्व वर्धमान नगर में कन्हैयालाल मानधना व संपत मानधना के निवास स्थान पर ठहरे हुए हैं। मान्यवरों ने स्वामी जी के साथ विभिन्न धार्मिक विषयों पर तकरीबन एक घंटे तक विचार विमर्श किया। इस दौरान स्वामी जी ने अयोध्या राम मंदिर के विषय के अलावा वहां उनके आश्रम अशरफी भवन में नवनिर्मित भव्य चिकित्सालय एवं विद्यालय के बारे में भी जानकारी दी। इसके अलावा भी विविध आध्यात्मिक विषयों पर उन्होंने प्रकाश डाला। इस अवसर पर पुरुषोत्तम मालू, घासीराम मालू, अमृतलाल मालू, श्रवण मालू विशेष रूप से उपस्थित थे। स्वामी जी ने सभी को आशीर्वाद प्रदान किया व प्रसाद दिया। महिला urban credit cooperative society limited Nagpur की ओर से दिव्यांग सेवक व हलबा समाज के युवा नेता रवि पौनीकर का जन्मदिन पुष्पगुच्छ व मिठाई देकर मनाया गया। इस अवसर पर संस्थापक राजेश धापोड़कर, पूर्व नगर सेवक भास्कर पराते, जगदीश खापेकर, पुरुषोत्तम सेलूकर, पूर्व नगर सेवक प्रेमलाल भांदलकर, दीपक उमरेडकर, राकांपा युवा नेता पंकेश रवि पराते, सुरेश देवीकर, सुधाकर सोनकुसरे, मोरेश्वर पराते, अविनाश जांभुलकर, भूषण नानोटकर, सागर चांदेकर, अरविंद गड़ीकर, किशोर पराते, सुमित धापोड़कर, अंकुश धापोड़कर, किरण निखारे, दुर्गा धापोड़कर व अन्य संचालकगण, समाज सेवक तथा कार्यकर्ता उपस्थित थे। रामटेक, मौदा एवं पारशिवनी इन तालुकाओं को जिले के राइस बेल्ट के रूप में जाना जाता है। रामटेक विधानसभा क्षेत्र में बड़े पैमाने पर धान का उत्पादन होता है। धान की उत्पादन लागत में वृद्धि के कारण धान उत्पादकों को आठ सौ रुपये से हजार रुपये प्रति क्विंटल का बोनस दिया जाना चाहिए। ये मांग तथा अन्य मांगों को लेकर रामटेक विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक डी मल्लिकार्जुन रेड्डी 21 दिसंबर को सुबह 11 बजे रामटेक के तहसील कार्यालय के सामने एक दिवसीय विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व करेंगे। भारतीय जनता पार्टी ने रामटेक विधानसभा क्षेत्र की आम जनता से आंदोलन में शामिल होने की अपील की है। किसानों के कृषि पंपों की बिजली काटी न जाए, किसानों को बिजली रियायतें दी जाए। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों की हितग्राहियों को स्वामित्व पट्टों की स्वीकृति देकर तत्काल मकानों का निर्माण प्रारंभ किया जाए। रामटेक विधानसभा क्षेत्र के आदिवासी नागरिकों को वन अधिकार अधिनियम 1980 के तहत पट्टे तत्काल उपलब्ध कराए जाए। कृषि सिंचाई के लिए खिंडसी पूरक नहर योजना के विस्तार कार्य को मंजूरी दी जाए आदि स्थानीय किसानों की प्रमुख मांगे हैं।
विदर्भ गैर सरकारी कॉलेज शिक्षक एवं कर्मचारी संघ ने शिक्षकों और कर्मचारियों की विभिन्न मांगों को लेकर 18 दिसंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल करने का आह्वान किया था। इस धरना आंदोलन के पीछे प्रमुख मांगे विद्यासागर कला महाविद्यालय के शिक्षकेतर कर्मचारी कई वर्षों से लंबित पुनरीक्षित आश्वासित प्रगति योजना को क्रियान्वित करना तथा 7 दिसंबर 2018 एवं 16 फरवरी 2019 के अन्यायपूर्ण सरकारी आदेशों को निरस्त करना, सातवां वेतन आयोग लागू करना, आश्वासन को लागू करना, प्रगति योजना और अट्ठावन महीने का लाभ दिलवाना है। इस विभिन्न मांगों को लेकर non teaching staff Kirti Jaiswal, Jitendra Badnag, Sanjay Dongre, Yunus Pathan, Rafiq Qureshi, Lalit Kanoje, Gyaneshwar Hatwar, Vinod Parteti अनिश्चितकालीन हड़ताल में शामिल हो गए हैं। महाराष्ट्र राज्य जुनी पेंशन हक्क संगठन के एक प्रतिनिधिमंडल ने Nagpur ग्रामीण वेतन अधीक्षक राजेंद्र जिपकाटे से शुक्रवार को मुलाकात कर विभिन्न मुद्दों पर विस्तार से चर्चा की, जिनमें सातवें वेतन आयोग की पहली किश्त का भुगतान जल्द से जल्द करना, मृत शिक्षकों के वारिसों एवं गैर शिक्षण कर्मचारियों को शीघ्रातिशीघ्र अनुग्रह अनुदान देना, सेवानिवृत्त या मृत कर्मचारियों को सेवा भत्ता प्रदान करने के लिए सूचना मांगकर सेवा भत्ता का लाभ दिलवाना, डीसीपीएस प्राप्तियों का हिसाब करना आदि विषयों पर सकारात्मक चर्चा हुई। इस विषय पर 2800 डीसीपीएस होल्डर शिक्षकों की 90% प्राप्तियों की गणना की गई। उन्होंने कहा कि सातवें वेतन आयोग की पहली किस्त का भुगतान शिक्षकों को अनुदान मिलने के बाद शीघ्र ही कर दिया जाएगा और नियमाग्रह के सभी प्रस्तावों को भी अंतिम रूप दिया जा रहा है। प्रतिनिधिमंडल द्वारा चर्चा उपरांत चेतावनी दिया गया कि सातवें वेतन की पहली किश्त जल्द नहीं मिली तो अनशन किया जाएगा। प्रतिनिधिमंडल में महाराष्ट्र राज्य जुनी पेंशन हक्क संगठन के प्रदेश अध्यक्ष शिवराम घोटी, प्रदेश सलाहकार तेजराम बांगटकर, राज्य सलाहकार Nagpur विभागीय अध्यक्ष यशवंत कात्रे, Nagpur विभागीय उपाध्यक्ष प्रवीण भोगे, प्रदेश सदस्य केशवानंद बामनोट, शहर अध्यक्ष विशाल बोरकर आदि मौजूद थे। शिव पंचायत मंदिर ट्रस्ट के ट्रस्टियों ने रविवार को नवनिर्वाचित विधान परिषद सदस्य विधायक चंद्रशेखर बावनकुले का चुनाव जीतने पर उनके कोराडी स्थित निवास स्थान पर जाकर स्वागत किया। इस दौरान ट्रस्टियों ने उन्हें पुष्पगुच्छ देकर मिठाई खिलाई। नवनिर्वाचित विधायक व पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले ने चुनाव में मिले सहयोग तथा अपनत्व के लिए सभी का आभार माना। इस अवसर पर ट्रस्ट कमेटी के अध्यक्ष चंद्रकांत सिरिया, उपाध्यक्ष रामेश्वर बावनकर, उपाध्यक्ष अजय अग्रवाल, उपाध्यक्ष उदयजी सिरिया, उपाध्यक्ष प्रकाश हिरणवार, सचिव विनोद संगेवार, सदस्यगण हरीश जी सिरिया, मोहन साहू, मानिक बावनकर, बलराज नामपल्लीवार, मनीष गुप्ता, गोपाल जी यादव, होनाजी बोधमांगे, एडवोकेट संदीप अढ़ाऊ, राहुल संगेवार, रोहित ठोसरे, यसराम संगेवार, सतीश जायसवाल सहित अन्य गणमान्य विशेष रूप से उपस्थित थे।
गड्डी गोदाम फ्लाईओवर के लिए देश का सबसे बड़ा डबल डेकर गर्डर तैयार है। शहर में पहला चार स्तरीय फ्लाईओवर महामेट्रो द्वारा गड्डी गोदाम में बनाया जा रहा है। इसके लिए देश का सबसे बड़ा डबल डेकर गर्डर तैयार किया गया है। बुटीबोरी में लोहे की ये विशाल संरचना पूरी हो चुकी है और इसे कामठी रोड स्थित गुरुद्वारा के पास फ्लाईओवर साइट तक ले जाया जाएगा। महामेट्रो के अनुसार बुटीबोरी एमआईडीसी में लोहे की विशाल संरचना तैयार की गई है और इसे सड़क मार्ग से ट्रॉलर पर गड्डी गोदाम पहुंचाया जाएगा। स्थानांतरित होने से पहले संरचना का पुनर्निर्माण किया जाएगा। बुटीबोरी में संरचना को एक साथ जोड़ने के लिए 250 टन की क्षमता वाले दो क्रेन तैनात किए गए हैं। गड्डी गोदाम में इसे उठाने के लिए 500 टन के दो क्रेन का इस्तेमाल किया जाएगा। पारशिवनी पंचायत समिति के पास पिछले दस दिनों से स्थानीय वरिष्ठ नागरिक नरेगा योजना में हुए भ्रष्टाचार के खिलाफ दोषियों पर कार्रवाई की मांग को लेकर अनशन कर रहे हैं, पर न तो अभी तक दोषियों पर कार्रवाई की गई और न ही अनशनकर्ताओं को किसी प्रकार का आश्वासन दिया गया। वहीं जांच होने के बाद भी दोषियों के खिलाफ कार्रवाई में देरी की जा रही है। अनशनकर्ताओं की मांगों को प्रशासन नजरअंदाज करने से वहां बैठे अनशनकर्ताओं की हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही है, जिसकी वजह से उमरी पाली ग्राम में प्रशासन के खिलाफ आक्रोश पैदा हो रहा है। अनशन पर बैठे छिहत्तर साल के एक बुजुर्ग की हालत दिन ब दिन खराब होने की वजह से नागरिकों में प्रशासन के खिलाफ नाराजगी दिखाई दे रही है। इसी तरह अगर अनशन शुरू रहा तो उमरी पाली के ग्रामवासी तीव्र आंदोलन पर उतर आ सकते हैं। इसलिए अनशनकर्ताओं की जायज मांगे होते हुए भी प्रशासन इस अनशन की ओर गंभीरता से ध्यान नहीं दे रहा है। न ही कोई अधिकारी मसला सुलझाने के लिए आगे आ रहा है। अतः पीड़ित बुजुर्गों ने ग्रामवासियों के साथ मिलकर तीव्र आंदोलन की चेतावनी दी। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय सुबह 10 से लेकर शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। कर्नाटक के बेंगलुरु में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा को तोड़े जाने के विरोध में Nagpur शहर राष्ट्रवादी कांग्रेस ने मध्य Nagpur महाल स्थित छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का दूध व शक्कर से अभिषेक कर आचार्य सत्यप्रकाश पांडे द्वारा किए गए मंत्रोच्चार के साथ पूजन व अभिषेक किया।
Nagpur शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे के नेतृत्व में बेंगलुरु में हुई घटना का निषेध व विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने जमकर विरोध करते हुए आरोपियों के खिलाफ कड़ी से कड़ी सजा की मांग की और कर्नाटक सरकार की निंदा करते हुए बर्खास्तगी की मांग की। ऐसी घटना दोबारा न हो, इसके लिए केंद्र सरकार ने संज्ञान लेते हुए ऐसे कानून बनाने चाहिए जिससे भविष्य में होने वाली ऐसी घटनाओं को रोका जा सके। पेठे ने कहा कि मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी महाराज न केवल महाराष्ट्र के लिए बल्कि पूरे देश के लिए पूज्य है। उनका कोई भी अनादर और अपमान बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस अवसर पर उपस्थित अल्पसंख्यक विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष शब्बीर अहमद विद्रोही ने कहा कि हम कर्नाटक सरकार व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई का निषेध करते हैं। अगर वे शांति से सरकार नहीं चला सकते हैं तो उन्हें तत्काल इस्तीफा दे देना चाहिए। भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री दत्ता मेघे ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए जारी की गई सांसद हेल्थ कार्ड योजना का अधिक से अधिक लाभ उठाने की अपील की है। इस योजना को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की अवधारणा और पहल के साथ शुरू किया गया था। वे दत्ता मेघे वरिष्ठ नागरिक फाउंडेशन द्वारा आयोजित वरिष्ठ नागरिक सम्मेलन के दौरान अध्यक्ष के रूप में बोल रहे थे। इस अवसर पर पूर्व विधायक अनिल सोले और अशोक मानकर मुख्य अतिथि के रूप में मंच पर मौजूद थे। दत्ता मेघे ने आगे कहा कि वरिष्ठ नागरिक फाउंडेशन इस योजना को लागू कर रहा है और जरूरतमंद वरिष्ठ नागरिकों के लिए स्वास्थ्य कार्ड बनाने का काम कर रहा है। इस कार्ड से वरिष्ठ नागरिकों को विभिन्न अस्पतालों, पैथोलॉजी सेंटरों और दवा की दुकानों पर भी भारी छूट मिलेगी। इसलिए अधिक से अधिक वरिष्ठ नागरिक इस योजना का लाभ उठाए। उन्होंने ये भी कहा कि वरिष्ठ नागरिक फाउंडेशन द्वारा इस तरह की पहल को लगातार लागू किया जा रहा है। संजीवनी वृद्धाश्रम के संस्थापक और निदेशक डॉक्टर संजय उगेमुगे और एड्सग्रस्त महिलाओं के लिए अच्छा काम करने वाली रेड क्रॉस सोसाइटी के अधिकारी हेमलता पांडे लोहवे को दत्ता मेघे के हाथों सत्कार किया गया। खासदार क्रीड़ा महोत्सव सीजन चार आगामी जनवरी माह से शुरू होगा। ये घोषणा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने रेशिमबाग स्थित सुरेश भट्ट सभागृह में लंदन हॉकी ओलंपियन एवं खेल राज्य मंत्री संदीप सिंह और भारतीय स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी ज्वाला गुट्टा की उपस्थिति में की। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कॉफी टेबल किताब का भी विमोचन किया। इस दौरान अर्जुन पुरस्कार विजेता ज्वाला गुट्टा भी उपस्थित थी। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की संकल्पना से साकार हुए खासदार महोत्सव के अंतर्गत आने वाले क्रीड़ा महोत्सव की तारीखों का ऐलान और कॉफी टेबल बुक का विमोचन शनिवार को सुरेश भट्ट सभागृह में किया गया। इस दौरान मुख्य उपस्थिति केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, भारतीय हॉकी के पूर्व कप्तान, साथ ही हिंदी फिल्म सूरमा के रियल लाइफ हीरो तथा हरियाणा के खेल मंत्री संदीप सिंह और अर्जुन पुरस्कार विजेता अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिलाड़ी ज्वाला गुट्टो की रही।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।